ओम सिरी गनिशाय नमदूस्तू एश्टू समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार दिक स्वागत है। दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेरह अप्रेल बुध्वार की रासी फल्क के बारे में की हडिन मेश रासी वालो के लिए कैसा रहने वाला हैं। पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग इस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब परें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मेस रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुकूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्य लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जैंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी मेहनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोकों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म मल वे आत्म विश्वास में व्रद्धी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तों बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए साफधान रहें गर के किसी बुजुर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तों साथी साथ आपको भी अपने स्वेभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परन्तु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरहनिवरी हैं दोस्तो जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं अज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों वैवशाय में अभी वरतमान परिस्टितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भ आज उस कार्य को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उम्मीद हैं दोस्तों साती सात कार्य शेत्र में दूसरों के हस्तोषेप से कर अपने निर्ण को प्रातिमिक तादें तथा वैवसाइक गतिविद्यों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेसा व्यक्ति भी ओफिस में पॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साती सात आज आप किसी कारणों से कार्य छेत् अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा वैवसाइक छेत्र में आपकी कार्य छमता वै काबिलिय काम्याबी आपके द्वार खट खटा रही है इसलिए प्रतेकरों को आप आज बहुती गंभीरता से ले नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी उनकी कार्य छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंदुरुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तों आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है, दोस्तो साती सात, अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजा न योग करें, वैयाम करें, स्वास्त रहें, दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश वपय क्या हैं, दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद साथ साबत कोडियां लें कोडियां आपको बाजार में पूजन सामगरी की दुकान से आसाने से मिल जाएंगी जादोस्तों इसके बाद आप एक मुठी हरेक खड़े मूंग लें और दोनों को हरेक टपड़े में बांध कर किसी मंदिर में जाकर शीडियों पर रखाएं और मनिमन भगवान श्री गनेशी जी का इसमना करते रहें और अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तों ध्यान रखें कि आप इस संबंद में किसी को कुछ न बताएं और पूरी आस्था रखें जा दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहे भगवान श्री गनेश जी के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का आसिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट सबोक्स में जैस श्री गनेश अवस्त लिखें और